गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स कल की कक्षा में हमने पढ़ा प्रिंसिपल्स ऑफ डिज़ाइंस यानी कि डिज़ाइन के सिद्धांत, जिसमें हमने पिछली कक्षा में हमने देखा था कि बैलेंस क्या होता है और हमने टाइप्स ऑफ बैलेंस पढ़े थे। फिर मैंने आपको रिदम के बारे में बताया था कि रिदम क्या होता है। आज इसी बात, इसी टॉपिक को हम कंटिन्यू करेंगे। रिदम मैंने आपको बताया लय यानी कि संगीत की लय जैसे आप सुनते हैं, म्यूज़िक है। कई सारे गानों में आपको शब्द याद नहीं रहते, लेकिन आपको उसकी लय यानी म्यूज़िक याद रहता है। यानी कि डिज़ाइनिंग, फ़ैशन डिज़ाइनिंग में अगर हम बात करें तो अगर हम एक तरफ से चलते हैं हमारी आँखें और दूसरी तरफ से बिना किसी रुकावट के नीचे से ऊपर, ऊपर से नीचे, लेफ़्ट से राइट, राइट से लेफ़्ट, अगर एक डायरेक्शन में चलती हैं तो उसे कहते हैं रिदम। रिदम का सबसे पहला पॉइंट आता है रिपीटेशन। रिपीटेशन यानी किसी भी चीज़ का रिपीट करना, जैसे धारियाँ, शेप्स, कलर्स और टेक्सचर्स, जिनको हम अपने जब डिज़ाइन करते हैं वस्त्रों का, परिधानों का, तो अगर हम ऐसा प्रयोग करें जिसमें हमारी धारियाँ या हमारी शेप्स या रंगों का रिपीटेशन हो, यानी कि बार बार उनका इस्तेमाल हो एक ही जगह पर, तो उसे बोलते हैं रिपीटेशन। दूसरा है ग्रेडेशन। ग्रेडेशन यानी कि कोई भी चीज़ बड़े से होती हुई छोटी होती हुई जाए, यानी कि फॉर एग्ज़ाम्पल अगर हम देखें तो आ, कोई भी मोटिफ है, तीन कैरियाँ हैं, फिर आगे चल के दो हो जाएं, फिर एक हो जाए, तो आपकी आंखें ग्रेजुअली बड़े से छोटा और छोटे से बड़ा होती है। ट्रांजिशन जिसमें a fluid rhythm created when a curved line leads the eye over an angle, यानी कि एक एंगल से घूमती हुई ट्रांजिशन, यानी एक जगह से होती हुई दूसरी जगह पे ट्रांजिट करती है। ज़्यादातर रेखाएं इसके द्वारा जब हम रेडिएशंस निकालते हैं तब हम उनको, अभी मैं आपको डिटेल में बताऊंगी, उन्हें बोलते हैं ट्रांजिशन। अपोजिशन यानी कि जब दो लाइनें आकर राइट एंगल पर मिलती है, राइट एंगल यानी 90 डिग्री का कोण जो सीधी रेखा है उस पर आकर मिलती है तो उसे बोलते हैं अपोजिशन। फिर आता है रेडियल अरेंजमेंट, यानी बीच के सेंट्रल पॉइंट, एक बिंदु से चारों तरफ जब रेखाएं फैलती हैं तो उसे बोलते हैं रेडियल अरेंजमेंट। चलिए अब हम आपको चित्रों से समझा देते हैं। ग्रेडेशन मैंने आपको बताया, देखिए रंगों द्वारा ग्रेडेशन आप देख रहे हैं, गहरे से होता हुआ डार्क, हल्का, हल्के से और हल्का, हल्के से और हल्का। तो अगर आप अपनी, अगर मॉडल फर्स्ट पिक्चर में अगर आप मॉडल की तरफ देखें तो ऊपर से गहरा था, फिर आपकी आंखें कॉन्स्टेंटली, सपोज़ ये गहरा होता फिर हल्का होता, फिर बीच में अचानक कहीं गहरा आ जाता, फिर आपकी तो आंखों को रुकावट होती। छोटे से बड़ा, बड़े से छोटा, पतले से मोटा, मोटे से पतला। आप ये देख रहे हैं रंगों का ग्रेडेशन।
फिर आप यहाँ पे लाइंस का देख रहे हैं नीचे, मोटे से पतला वाली जो चीज़ मैं आपको देख रहे हैं, तीसरी पिक्चर में आप देखें नीचे घेर है, फिर उस पर एक पीछ साइड में फ्लेयर दिया गया, फिर और छोटा, फिर और छोटा, फिर और छोटा। तो ये जो ग्रेडेशन है, यानी कि बड़े से छोटा, हल्के से गहरा और पतले से मोटा या मोटे से पतला, उल्टा भी हो सकता है, <clears throat> जिसमें हमारी आँखों को रुकावट ना मिले और हम लगातार एक ही चीज़ को देखते रहें। फिर आता है रेडिएशन। रेडिएशन जैसे आपको मैंने बताया था, सिंगल पॉइंट से कई सारे डिज़ाइन बाहर निकल रहे हैं। आप ये स्कर्ट में देख रहे हैं इस्तेमाल, आप ये देख रहे हैं त्रिकोण में अगर आप देख रहे हैं तो धारियाँ एक पॉइंट से कई सारे कोण बना रही हैं। और इसका एप्लीकेशन क्या किया गया है स्कर्ट में? स्कर्ट में ऊपर की तरफ से प्लीट्स के नुमा फ्लेयर्स आ रहे हैं। आप ये पिक्चर में देखें, गाउन मॉडल ने पहन रखा है, एक जगह से निकल रहे हैं ऊपर चेस्ट के पास से, बॉडीज के पास से, और वो फ्लेयर नीचे साइड में गिरती हुई गिरती हुई और नीचे तक आ रही है। ये देखिए कितना सुंदर इसका उपयोग हुआ है कई जगह, लेकिन फोकल पॉइंट एक है, उससे कई सारी जगह उसकी रेडिएशंस यानी कि किरणें फैल रही हैं। ये देखिए दोनों तरफ फैल रही हैं किरणें, आपने टॉप में इसका इस्तेमाल देखा है। फिर है आपका अपोजिट डायरेक्शन में चारों तरफ, ये आप प्लीटेड स्कर्ट के थ्रू देख सकते हैं, कमर के बीच में से चारों तरफ घेर वाली स्कर्ट पे प्लीट्स फैल रही हैं। ये भी एक ग्रेडिएशन का ग्रेडेशन का वो है, रेडिएशन का, सॉरी रेडिएशन का एक वो है। आप देख रहे हैं पिक्चर में अम्ब्रेला कट स्कर्ट है और इसमें चारों तरफ इसकी फ्लेयर्स फैल रही हैं और बीच में आकर ये कमर पर टाइट हो गई, इसे बोलते हैं रेडिएशन। फिर आता है ट्रांजिशन, यानी कि आपकी आँखें कर्व्स पे गोल घूमती जा रही हैं। आप देख रहे हैं ट्रांजिशन, आप पहली पिक्चर में देखें ये ब्लैक कलर का ऊपर से नेक आया, फिर साइड में गया, फिर नीचे आया, यानी आँखों का घुमाव, यानी पेंसिल, अगर आप पेंसिल हाथ में ले लें और पेंसिल से लगातार एक घुमाव आता जा रहा है, उसे बोलते हैं ट्रांजिशन। अब आप यहाँ पे देख रहे हैं गाउन में ट्रांजिशन, और आप फोर्थ पिक्चर में अगर आप देखें तो ऊपर से नीचे साइड में जा रहा है, यहाँ से यहाँ राइट साइड में जा रहा है, चेस्ट पे इसका गोलाकार शेप आ रहा है। तो जहाँ पे कर्व्स आ रहे हैं उन्हें बोलते हैं ट्रांजिशन। इसके बाद हम बात करते हैं एक बहुत इम्पॉर्टेंट जो आपका प्रिंसिपल ऑफ डिज़ाइन है और बहुत ही सुंदर और खूबसूरत जिसका उपयोग किया जाता है, वो कहता है एम्फेसिस, यानी आकर्षण बिंदु। हिंदी में बोलते हैं आकर्षण बिंदु और कई बार इसको फोकल पॉइंट भी कहा जाता है।
जबकि परिधान तो पूरा प्लेन हो और उसमें एक चीज़ को सुनहर, सुंदर दिखाना है तो उसका कई जगह बार बार रिपीटेशन ना करके हम उसको एक चीज़ को पॉइंट। अब आप पहले चित्र में देखें, पूरी प्लेन ब्लैक ड्रेस है और इस पर आपका नज़र सीधे किस पे पड़ रही है? बेल्ट, जो दूसरे गोल्डन कलर की बेल्ट लगाई है, कमर पे टाइट कर दी, उससे पूरी ड्रेस का ये क्या बन गया, एक एम्फेसिस यानी फोकल पॉइंट जिस पे एक ध्यान आकर्षण हम देना चाह रहे हैं। ये पूरा गाउन प्लेन है और बीच में आप इस गाउन में देखेंगे बड़ा सारा रेड कलर का बो बना के और फैला रखा है। तो प्लेन गाउन था। अगर ये सपोज़ फूलों का डिज़ाइन पूरे ही गाउन में होता तो आपकी नज़रें चारों तरफ जाती, आप उसे फोकल पॉइंट नहीं कह सकते थे। तीसरे ड्राइंग में आप देख रहे हैं मॉडल ने पिंक कलर का, बहुत ब्राइट पिंक कलर का प्लेन ड्रेस पहना हुआ है, लेकिन उसका फोकल पॉइंट क्या आ रहा है, नेक पे, नेक लाइन में आपने देखा होगा अंदर जो इनर है वो उसको कंट्रास्ट पिंक कलर का दिया और बाकी ड्रेस प्लेन रखी, तो उससे क्या हुआ, वो एक बन गया फोकल पॉइंट यानी एम्फेसिस। अगर आपको कभी साड़ी पे सपोज़ आपका पल्लू सुंदर बनाना है तो आप कभी भी भूल कर जब पल्लू को आप हैवी बना रहे हैं तो खूबसूरत तब लगेगा जब पूरी साड़ी प्लेन हो। या अगर आपका पूरा ब्लाउज़ प्लेन है कभी आपने तो आपको स्लीव्स पे सारी जगह सपोज़ एक मोर के डिज़ाइन से मैं समझाना चाहूँ तो एक वही बड़ा सारा मोर पल्लू पे भी हो, वही मोर ब्लाउज़ की स्लीव्स पे भी हो, वही मोर पटलियों पे आए, तो आपकी सारी जो डिज़ाइनिंग का रौनक है वो चली जाएगी। बनस्पत की सब कुछ प्लेन होता और आपका सिर्फ एक पल्लू क्या होता, डिज़ाइन से बना हुआ और साड़ी प्लेन होती, तो हर जब भी नज़र पड़ती किसी की तो वो आपके पल्लू पे जाती। अक्सर आप शादियों में जाते हैं और आपने देखा होगा महिलाएँ सिर पे बड़ा सारा मांग का टीका पहन लेती हैं, गले में बड़ा सारा हार पहन लेती हैं, कान में बड़े सारे झुमके पहन लेती हैं, हाथों में ढेर सारी चूनी चूड़ियाँ पहन लेती हैं, उंगलियों में अंगूठियाँ पहन लेती हैं। तो आपके मन में क्या आता है, तुरंत आप हंस के कहते हो कि चलती फिरती जेवर की दुकान है। लेकिन ये गलत है। अगर हमें हमें दिखा, अगर हमें साड़ी सुंदर सी पहनी है तो ज़रूरी नहीं है कि हमारे पास गले में है तो हम गले में भी पहने, कान में है तो कान में भी पहने। नहीं, ऐसे में आप गला प्लेन रखिए और सिर्फ दो बड़े-बड़े कान के डैंगलर्स पहन लीजिए। देखिए आपका कितना आपकी आँखों को भी प्लेजेंट लगेगा और देखने वाले को ध्यान आपके कानों के झुमकों पे जाएगा। वो लेकिन तब जाएगा जब आपने गले में कुछ नहीं पहन रखा होगा, सिर पे आपने टीका नहीं लगा रखा होगा, हाथ पे आपने चूड़ियाँ नहीं पहन रखी होंगी, तो आपका तो देखने वाले का ध्यान तुरंत किस पे जाएगा, कान की आपकी सुंदर बड़े-बड़े झुमकों पर। तो इसे कहते हैं एम्फेसिस, जो बहुत इम्पॉर्टेंट है, जिसका हमें ध्यान रखना चाहिए। अब आता है नेक्स्ट Proportion. Proportion यानी अनुपात। अगली कक्षा में आपको Proportion के बारे में बताऊंगी।